Very good morning students. आज हम स्टडी करेंगे सेंट्रल नर्व सिस्टम में सेकेंड पार्ट मेरुरज्जु के बारे में। हमने सेंट्रल नर्व सिस्टम पढ़ा था। सेंट्रल नर्व सिस्टम होता है, उसमें पहला भाग होगा वो ब्रेन होता है, मस्तिष्क होता है, दूसरा भाग होता है वो मेरुरज्जु होता है। तो आज हम मेरुरज्जु के बारे में स्टडी करेंगे। सेंट्रल नर्व सिस्टम का सेकेंड भाग है वो कौन सा है? मेरुरज्जु है। मेरुरज्जु किससे मिलकर के बना होता है? तो आप ध्यान देंगे कि मस्तिष्क का जो पक्ष भाग होता है जिसे हम क्या कहते हैं, मेडुला ऑब्लांगेटा कहा जाता है। मस्तिष्क का पक्ष भाग होगा जिसे हम क्या कहेंगे, मेडुला ऑब्लांगेटा कहा जाता है। और मेडुला ऑब्लांगेटा भाग होगा, उस मेडुला ऑब्लांगेटा भाग होता है उसमें एक रंध्र उपस्थित होता है जिसे हम क्या कहते हैं, तो आपको ध्यान रखना महारंध्र कहते हैं। महारंध्र कहेंगे या फोरामन ऑफ मैग्मन कहा जाता है। महारंध्र या फोरामेन ऑफ मैग्नन कहा जाता है। इस फोरामेन या मैग्नन से मेडुला ऑब्लांगेटा बाहर की ओर निकल करके और मेरुरज्जु का निर्माण करता है। महारंध्र से जो है या फोरामेन ऑफ मैग्नन होता है, foramen of Maignan, foramen of Maignan होगा। उस फोरामेन ऑफ मैग्नन से आपको ध्यान रखना है मेडुला ऑब्लांगेटा बाहर की ओर निकलता है। बाहर निकल करके और आपको ध्यान रखना है मस्तिष्क से बाहर निकल कर किसका निर्माण करता है, मेरुरज्जु का निर्माण करता है। क्लियर हो गया? क्या ध्यान रखना है, तो आप ध्यान देंगे कि मेडुला ऑब्लांगेटा के महारंध्र या फोरामेन ऑफ मैग्नन से बाहर निकलकर मेरुरज्जु का निर्माण करता है। और आप पहले भी पढ़ चुके हैं मेरुरज्जु की उत्पत्ति होती है वह भ्रूणीय एक्टोडर्म के न्यूरल ट्यूब के पक्ष भाग से होती है। भ्रूणीय एक्टोडर्म होगा, उसकी न्यूरल ट्यूब बनती है, उस न्यूरल ट्यूब के अग्र भाग से मस्तिष्क का निर्माण होता है, पक्ष भाग से मेरुरज्जु का निर्माण होता है। तो इस प्रकार से ये मेरुरज्जु बनेगी। अब ध्यान दें मेरुरज्जु होती है उसकी लंबाई होती है, लेंथ होती है, वो आपको ध्यान रखना है कितनी होगी। तो आप देखेंगे कि इसकी लंबाई होती है वह वयस्क मनुष्य में लगभग 45 सेंटीमीटर होती है। यानी इसकी लंबाई है वो कितनी है यहाँ से यहाँ तक, तो आप ध्यान देंगे इसकी लंबाई होती है वह 45 सेंटीमीटर होती है। और ये लंबाई होती है वो 4 से 5 वर्ष तक पूर्ण लंबाई में बढ़ जाती है, उसके बाद में इसकी लंबाई नहीं बढ़ती है। 4 से 5 वर्ष की अवधि के बाद में जो मेरुरज्जु है उसकी लंबाई में वृद्धि नहीं होती है। यह हमें ध्यान रखना। तंत्रिका कोशिका होती है और तंत्रिका कोशिका में विभाजन नहीं होता, उससे मिलकर के बनी होती है। अब ध्यान दीजिए मेरुरज्जु होती है वह कशेरुकी दंड में उपस्थित होती है। किसमें उपस्थित होती है? कशेरुकी दंड की जो नाल होती है, कशेरुकी दंड की तंत्रिका नाल होती है, उस तंत्रिका नाल में नर्व तंत्रिका नाल या केंद्रीय नाल जिसे हम कहते हैं, तंत्रिका नाल होगी उसके अंदर उपस्थित होती हैं। तो यह कशेरुकी दंड होगा, यह कशेरुकी दंड तंत्रिका नाल के अंदर, देखो पार्श्व में जो कशेरुकाएं होगी उन कशेरुकाओं से नाल नुमा संरचना बनेगी और उस नाल के अंदर ये आपको ध्यान रखना है नर्व उपस्थित होती है, यानी मेरुरज्जु उपस्थित होती है। इस कारण से मेरुरज्जु होगी वो किसमें उपस्थित होती है? कशेरुकी दंड की तंत्रिका नाल के भीतर उपस्थित होती है, अंदर की ओर उपस्थित होती है। क्लियर हो गया। अब उसके बाद में ध्यान दीजिए कि मेरुरज्जु होती है उसका अग्रभाग होता है वह संकरा होता है, चौड़ा होता है। अग्रभाग होगा वह चौड़ा होता है और पक्ष भाग होता है वह धीरे धीरे पतली होती जाती है। पक्ष भाग में यह क्या हो जाती है? पतली हो जाती है, जिसे कौन कॉनस मेडुलरिस कहा जाता है। पक्ष भाग होगा वह पतला हो जाता है। पक्ष भाग कैसा हो जाएगा? पतला हो जाएगा, जिसे हम कॉनस मेडुलरिस कहते हैं। और इसके बाद में शीर्ष भाग उसे टर्मिनल कहा जाता है, तो टर्मिनल कॉनस कहा जाता है। तो इस प्रकार से ये हमें ध्यान रखना है किसके बारे में? मेरुरज्जु के बारे में। मेरुरज्जु का अग्रभाग चौड़ा और पक्ष भाग पतला होता जाता है। अब उसके बाद में ध्यान दीजिए, मस्तिष्क की तरह मेरुरज्जु होता है उनकी भी आंतरिक संरचना में इसका अनुप्रस्थ काट काट के हम आंतरिक संरचना इसकी देखते हैं तो मस्तिष्क की तरह मेरुरज्जु की भी आंतरिक संरचना होती है, उसमें बाहर की ओर तीन आवरण उपस्थित होते हैं। कितने आवरण उपस्थित होते हैं? तो आप ध्यान देंगे इनके बाहर की ओर भी तीन आवरण उपस्थित होते हैं। मस्तिष्क की तरह मेरुरज्जु में भी थ्री आवरण उपस्थित होते हैं, तीन आवरण उपस्थित होते हैं। सबसे बाहर की ओर हमने देखा था मस्तिष्क में कौन सा उपस्थित होते हैं? दृढ़ तानिका, या जिसे हम क्या कहेंगे, दृढ़ तानिका को ड्यूरा मैटर कहते हैं। क्या कहते हैं? Dura mater. तो इस प्रकार से पहला भाग हो गया ड्यूरा मैटर या दृढ़ तानिका। दूसरा भाग हमें कौन सा ध्यान रखना है? तो सेकंड भाग होगा जिसे हम क्या कहते हैं, तो आपको ध्यान रखना जाल तानिका या एरेक्नोइड कहा जाता है। जाल तानिका कहेंगे या जिसे हम क्या कहते हैं, एरेक्नोइड कहा जाता है। तो इस प्रकार से जाल तानिका या एरेक्नोइड के नाम से जाना जाता है। और थर्ड स्टेप होता है वो कौन सा होगा, या थर्ड आवरण होता है उसे हम क्या कहते हैं, तो आप ध्यान देंगे मृदु तानिका कहा जाता है। थर्ड आवरण होगा जिसे हम मृदु तानिका या मृदु तानिका को हम क्या कहते हैं, पाया मैटर कहा जाता है। तो इस प्रकार से तीन आवरणों से घिरा हुआ रहता है। सबसे बाहर का आवरण होता है, उस आवरण को हम क्या कहते हैं, ड्यूरामेटर। उसके बाद में कौन सा होता है, एरेक्नोइड। और उसके बाद में कौन सा होता है, तो आप ध्यान देंगे पाया मैटर। तीन आवरण से घिरा हुआ रहता है। इसमें से हमने देखा था कि जो बाहर का आवरण होता है ड्यूरामेटर और एरेक्नोइड, इसकी मध्य की गुहा होती है, उसे हम क्या कहते हैं, सब ड्यूरल गुहा कहा जाता है। तो इनके मध्य की गुहा होगी, उसे हम सब ड्यूरल गुहा कहते हैं। इस गुहा को हम क्या कहेंगे, सब ड्यूरल गुहा कहते हैं, जिसमें वीनस द्रव्य भरा हुआ रहता है। तो इस प्रकार से सब ड्यूरल गुहा होगी, वह गुहा उपस्थित होती है। मस्तिष्क में वीनस द्रव्य भरा हुआ होता आपने पढ़ा था, उसी प्रकार से ये भाग होगा, यहाँ पर उपस्थित होगा, उस भाग को हम क्या कहेंगे, सब ड्यूरल गुहा कहते हैं। सब ड्यूरल गुहा के बाद में आपको ध्यान रखना है कि इसमें जाल तानिका एवं मृदु तानिका होती है, उसके मध्य की गुहा होगी, क्या कहेंगे, तो आप ध्यान देंगे उस गुहा को हम क्या कहते हैं, सब एरेक्नोइड गुहा कहा जाता है। तो इस प्रकार से सब एरेक्नोइड गुहा उपस्थित होती है। इस गुहा को हम क्या कहेंगे, सब एरेक्नोइड गुहा कहा जाता है। और यह सब एरेक्नोइड गुहा होती है, इस सब एरेक्नोइड गुहा में सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड भरा हुआ रहता है, यानी मस्तिष्क मेरु द्रव भरा होता है, प्रमस्तिष्क मेरु द्रव भरा हुआ रहता है। तो प्रमस्तिष्क मेरु द्रव या सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड भरा हुआ रहता है। तो इस प्रकार से प्रमस्तिष्क मेरु द्रव भरा हुआ रहता है जो कि मेरुरज्जु को बाह्य आघातों से बचाता है तथा इसके सुरक्षा करने का कार्य करता है। तो यह हमें ध्यान रखना है इसके आवरण के बारे में। इस आवरण को हम क्या कहते हैं, मेनिंजिस कहा जाता है। तो इस प्रकार से आवरण को हम क्या कहेंगे, मेनिंजिस कहा जाता है। और इसका मेनिंजिस या आवरण होता है वो तीन आवरणों से बना होता है, दृढ़तानिका, जालतानिका एवं मृदुतानिका से मिलकर बना होता है। इनमें से दृढ़तानिका और जालतानिका के मध्य की गुहा होती है उसे हम सब ड्यूरल गुहा कहेंगे, जबकि एरेक्नॉइड और पायामेटर के मध्य की गुहा होती है उसे सब एरेक्नॉइड गुहा कहा जाता है, स्पेस कहा जाता है। तो ये दो प्रकार के स्पेस हमें ध्यान रखना है। अब उसके बाद में ध्यान दीजिए कि मेरुरज्जु होती है, उस मेरुरज्जु की उपस्थिति कहाँ पर होती है, तो आप ध्यान देंगे मेरुरज्जु होता है वह आपको ध्यान रखना है कि उपस्थित होगा। उसमें आप देखेंगे तो केंद्रीय भाग में इसमें क्या उपस्थित होता है, एक केंद्रीय नाल उपस्थित होती है, या इसके अंदर गुहा होगी उसे हम न्यूरोसील कहा जाता है। केंद्रीय नाल या क्या उपस्थित होती है, न्यूरोसील गुहा उपस्थित होती है। तो इसके केंद्रीय भाग में एक नाल उपस्थित जिसे केंद्रीय नाल या न्यूरोसील कहते हैं। इसके अंदर आप देखेंगे तो बाहर की ओर आपको ध्यान का श्वेत द्रव्य और भीतर की ओर धूसर द्रव्य होता है। भीतर की ओर कौन सा द्रव्य उपस्थित होगा, दूसरा द्रव्य। मस्तिष्क में उल्टा था, मस्तिष्क में दूसरा द्रव्य बाहर की ओर था, यहाँ दूसरा द्रव्य कहाँ की ओर होगा, अंदर की ओर उपस्थित होता है। देखो आप इमेजिन करके भी समझ सकते हो, इसमें तंत्रिकाएं होंगे, वह तंत्रिकाएं या साइटोन होते हैं वो मध्य भाग में उपस्थित होते हैं, तथा इसके जो तंतु होंगे यानी आपको एक्सॉन्स होते हैं वे बाहर की ओर निकलते हैं। तो एक्सॉन्स बाहर की ओर निकलेंगे तो इस प्रकार से एक्सॉन होंगे श्वेत द्रव्य के रूप में उपस्थित होंगे। अंदर की ओर आपको ध्यान रखना है साइटोन तंत्रिकाएं उपस्थित होगा, कोशिका काय उपस्थित होगा, जिसके कारण से ये कैसा होता है, दूसरा द्रव्य। तो दूसरा द्रव्य अंदर की ओर उपस्थित होगा और बाहर की ओर कौन सा द्रव्य उपस्थित होता है, श्वेत द्रव्य बाहर की ओर उपस्थित होता है। तो इसमें श्वेत द्रव्य होगा वो बाहर की ओर उपस्थित होता है, दूसरा द्रव्य होता है वो अंदर की ओर उपस्थित होता है। तो ये डिफरेंस हमें ध्यान रखना है कि दूसरा द्रव्य अंदर की ओर, श्वेत द्रव्य बाहर की ओर उपस्थित होता है। इसमें दूसरा द्रव्य होता है, उस दूसरे द्रव्य के दो सरंग ऊपर की ओर, दो सरंग नीचे की ओर उपस्थित होते हैं। ऊपर की ओर सरंग उपस्थित होते हैं जिन्हें हम पृष्ठ सरंग कहते हैं। ऊपर की ओर सरंग उपस्थित होंगे जिन्हें पृष्ठ सरंग, और नीचे की ओर सरंग उपस्थित होंगे जिन्हें हम क्या कहते हैं, अधर सरंग कहा जाता है। तो नीचे की ओर सरंग उपस्थित होंगे जिन्हें अधर सरंग, और ऊपर की ओर उपस्थित होंगे उसे हम क्या कहेंगे, पृष्ठ सरंग कहते हैं। ये पृष्ठ मूल है और ये अधर मूल है। इस प्रकार से वो जो पृष्ठ भाग में सरंग हुआ पृष्ठ सरंग, इधर भी ये पृष्ठ सरंग है, तो ये हमें ध्यान रखना है। यानी एक जोड़ी पृष्ठ सरंग और एक जोड़ी कौन से सरंग उपस्थित होते हैं, अधर सरंग उपस्थित होते हैं। अब इसमें से जो सरंग भाग होते हैं उन सरंग भागों से तंत्रिकाएं निकलती हैं। इन सरंग भागों से क्या निकलती है, तंत्रिकाएं निकलती हैं, ये हमें ध्यान रखना है। और पृष्ठ भाग से जो तंत्रिका आती है उस तंत्रिका को हम क्या कहते हैं, संवेदी तंतु कहा जाता है। तो पृष्ठ भाग की ओर तंत्रिका आती है उसे हम संवेदी तंतु या सेंसरी नर्व कहा जाता है। जबकि जो संवेदी तरंग नर्व है, यह नर्व होगी वो आपको ध्यान रखना है, इसमें जो दूसरा द्रव्य उपस्थित है मज्जा रहित होती है। दूसरा द्रव्य होती है वह किस प्रकार की होती है? मज्जा रहित होती है, जबकि श्वेत द्रव्य होती है वो मज्जा युक्त होती है। श्वेत द्रव्य में किस प्रकार की होगी? मज्जा युक्त होती है। ये मज्जा रहित होगी वो दूसरे द्रव्य में, ये संवेदी तंतु होंगे उनके आप बाद में ये तंतु होंगे वो आगे जाकर के और प्रेरक तंतुओं से जुड़ेंगे और इनके बीच का तंतु होता है उसे हम सहसंबंध तंतु कहा जाता है। इनके मध्य का तंतु होगा उसे हम क्या कहेंगे? सहसंबंध तंतु कहा जाता है। इस प्रकार से विभिन्न अंगों से आने वाली जो तंत्रिकाएं होगी वह संवेदी तंतु का निर्माण करेगी और संवेदी तंतु होता है वह पृष्ठ सरंग से जुड़ा हुआ रहता है। जबकि आपको ध्यान रखना है इसके जो अदर सरंग होती है उससे निकलने वाली तंत्रिका होती है उस तंत्रिका को हम प्रेरक तंत्रिका कहते हैं। उस तंत्रिका को हम क्या कहेंगे? प्रेरक या चालक तंत्रिका या मोटर नर्व कहा जाता है, जो कि विभिन्न अंगों तक फैली हुई रहती है। तो इस प्रकार से ये आपको ध्यान रखना है, ये एक तंत्रिका आती है उसे संवेदी तंतु और बाहर की ओर निकलते हैं उसे प्रेरक तंतु कहेंगे। यह मिलकर के और एक तंत्रिका का निर्माण करेंगे जिसे हम मेरु तंत्रिकाएं कहते हैं। कौन सी तंत्रिका का निर्माण करेंगे? मेरु तंत्रिकाओं का निर्माण करते हैं। और सभी मेरु तंत्रिकाएं होती है वो मिश्रित प्रकार की होती है, क्योंकि इसमें संवेदी और चालक दोनों प्रकार के तंतु उपस्थित होते हैं। तो ये मेरु तंत्रिकाओं का निर्माण करेंगे, वह कौन सा भाग मिलकर के करता है? तो आप ध्यान देंगे कि संवेदी तंतु और प्रेरक या चालक तंतु होते हैं, ये दोनों पृष्ठ और अधर सरंग से निकलते हैं और ये निकल करके और आपस में मिलकर के और तंत्रिका का निर्माण करते हैं, उस तंत्रिका को मेरु तंत्रिका कहते हैं। मनुष्य के अंदर मेरु तंत्रिकाओं की संख्या होती है वह इकतीस जोड़ी होती है। इकतीस जोड़ी मेरु तंत्रिकाएं एवं बारह जोड़ी कपालीय तंत्रिकाएं मिलकर के परिधीय तंत्रिका तंत्र का निर्माण करेगी। तो उसमें इकतीस जोड़ी जो तंत्रिकाएं होती हैं वह तंत्रिकाएं किसकी होगी? मेरु तंत्रिकाएं होती हैं, जो कि मिश्रित प्रकार की होती हैं। उसमें आप देखेंगे कि प्रथम आठ जोड़ी होती हैं वह सर्विकल न स्पाइनल नर्व होती है, ये हमें ध्यान रखना है, या जिसे हम क्या कहते हैं गिरवा तंत्रिकाएं कहा जाता है, तो ये गिरवा तंत्रिकाएं हो जाएगी। उसके बाद में आपको ध्यान रखना वक्षीय तंत्रिकाएं या जिसे हम क्या कहेंगे तो आपको ध्यान रखना थोरेसिक नर्व, और इनकी संख्या होती है वो बारह जोड़ी होती है। फिर उसके बाद में आपको ध्यान रखना लंबर और लंबर होती हैं या इनकी संख्या होती है वो कितनी होती है तो आप ध्यान देंगे पाँच जोड़ी होती है। और उसके बाद में सैक्रल होती है उनकी भी कितनी संख्या होती है पाँच जोड़ी, और कॉक्सीजियल होती है उसकी संख्या होती है वो एक जोड़ी होती है। इस प्रकार से कुल मिलाकर के इकतीस जोड़ी प्रकार मेरु तंत्रिकाएं होती हैं जो कि मेरुरज्जु से निकलती हैं। तो ये इस प्रकार से हमें ध्यान रखना है किसके बारे में, मेरुरज्जु के बारे में। फिर उसके बाद में हमें ध्यान रखना है मेरुरज्जु के कार्य क्या-क्या होते हैं। तो ध्यान दीजिए, मेरुरज्जु मस्तिष्क में आने व जाने वाली प्रेरणाओं को मार्ग प्रदान करने का कार्य करती है। मस्तिष्क में जितनी भी प्रेरणाएं होती हैं उन सभी प्रेरणाओं को आने और वापस जाने का मार्ग प्रदान करने का कार्य वो किसके माध्यम से किया जाता है, तो आप ध्यान देंगे मेरुरज्जु के माध्यम से किया जाता है। दूसरा, इनके द्वारा समस्त प्रतिवर्ती क्रियाएं होती हैं उन क्रियाओं का मुख्य केंद्र के रूप में कार्य करती हैं, वो कौन करती है, मेरुरज्जु करती है। इन प्रतिवर्ती क्रियाओं का मुख्य केंद्र होता है वो कौन सा भाग होता है, मेरुरज्जु होता है।
फिर उसके बाद में मस्तिष्क के कार्यों में सहायता करने का कार्य मेरुरज्जु के द्वारा किया जाता है। और अगला कार्य, अनेक अनैच्छिक क्रियाएं होती हैं, उनका समन्वय और नियंत्रण होता है, वह और नियंत्रण का कार्य है वह मेरुरज्जु के द्वारा होता है। तो ये चार मुख्य रूप से कार्य हमें ध्यान रखना है, किसके, मेरुरज्जु के कार्य ध्यान रखना है। तो ये इस प्रकार से हमारा एक और टॉपिक कंप्लीट होता है मेरुरज्जु। एक बार वापस से देख लीजिए मेरुरज्जु किसे कहा जाता है। तो आप ध्यान देंगे मेडुला ऑब्लांगेटा के महारंध्र या फोरामेन ऑफ मैग्नन से मेडुला ऑब्लांगेटा बाहर की ओर निकल करके मेरुरज्जु का निर्माण करता है। मेरुरज्जु होती है यह न्यूरल ट्यूब के अच्छे भाग से विकसित होती है। मेरुरज्जु कशेरुकी दंड की केंद्रिक तंत्रिका नाल होती है, उसकी नाल के अंदर उपस्थित होती है। इसका अग्रभाग चौड़ा और पश्च भाग पतला होता है, ये हमें ध्यान रखना है। और मेरुरज्जु की लंबाई होती है वह 45 सेंटीमीटर होती है, जो कि 4 से 5 वर्ष तक अवधि तक पूर्ण विकसित हो जाती है। फिर उसके बाद में आपको ध्यान रखना है कि मस्तिष्क की तरह मेरुरज्जु होती है, उसके बाहर भी तीन आवरणों से घिरी हुई रहती है, दृढ़ तानिका या जिसे हम क्या कहेंगे ड्यूरामेटर कहा जाता है। उसके बाद में सेकंड आपको ध्यान रखना है जाल तानिका या एरेक्नोइड और मृदु तानिका या जिसे पायामेटर कहते हैं। तो इस प्रकार से आप ध्यान रखेंगे कि दृढ़ तानिका और जाल तानिका के मध्य की गुहा होती है उसे सब ड्यूरल गुहा कहेंगे, जबकि मृदु तानिका और पायामेटर के बीच, मृदु तानिका और एरेक्नोइड होता है उसके बीच की गुहा होती है, उस बीच की गुहा को हम क्या कहते हैं, तो आपको ध्यान रखना है सब एरेक्नोइड गुहा कहा जाता है। और सब एरेक्नोइड गुहा होती है उसके अंदर सेरिब्रो स्पाइनल द्रव भरा हुआ रहता है, जो कि मस्तिष्क और मेरुरज्जु को बाह्य आघातों से बचाता है। फिर उसके बाद में आपको ध्यान रखना है कि मेरुरज्जु होगी उसकी आंतरिक अनुप्रस्थ काट काटते हैं। मैंने यहाँ से अनुप्रस्थ काट काटा है, उस अनुप्रस्थ काट को काटेंगे तो इस प्रकार की आपको संरचना दिखाई देती है। अनुप्रस्थ काट में इसके केंद्रीय भाग में केंद्रीय नाल उपस्थित होती है, जिसके भीतर भाग में दूसरे द्रव्य और बाहर की ओर श्वेत द्रव्य उपस्थित होता है। तथा इसमें आप देखेंगे तो पृष्ठ और अधर भाग में एक विदर उपस्थित होती है, अधर अधर मध्य विदर, और ये पृष्ठ भाग में पृष्ठ मध्य विदर उपस्थित होती है, पृष्ठ मध्य विदर उपस्थित होती है, ये दो विदर उपस्थित होती है। फिर उसके बाद में आपको ध्यान रखना है जो दूसरा द्रव्य होगा उसमें पृष्ठ सरंग और अधर सरंग उपस्थित होते हैं। पृष्ठ सरंग से निकलने वाली तंत्रिका संवेदी तंत्रिका होती है, जबकि आपको ध्यान रखना अधर सरंग से निकलने वाली तंत्रिका होती है वो प्रेरक तंत्रिकाएं होती हैं। ये दोनों तंत्रिकाएं होगी वो आगे मिलकर के मेरु तंत्रिका का निर्माण करती हैं, जिनकी संख्या होती है वह मनुष्य में कितनी होती है, इकतीस जोड़ी होती है, जिसमें आठ जोड़ी होगी वह गिरवा, उसके बाद में बारह जोड़ी होगी वक्षीय, और उसके बाद में आपको पांच जोड़ी होगी लंबर, और पांच जोड़ी होती है सैक्रल, और एक जोड़ी होती है वो कॉक्सिजियल होती है। तो ये हमें ध्यान रखना है। इस प्रकार से कुल मिलाकर के इकतीस जोड़ी तंत्रिकाएं होगी, वह तंत्रिकाएं मेरुरज्जु से निकलती हैं। और मेरुरज्जु के कार्य हमें ध्यान रखना है, मस्तिष्क से आने वाले जितने भी जो प्रेरणा है उनको लाने और ले जाने का कार्य इनके द्वारा किया जाता है। समस्त प्रतिवर्ती क्रियाएं होगी उनका नियंत्रण करता है और मस्तिष्क के कार्यों में सहायता करता है। अनैच्छिक क्रियाओं का समन्वय और नियंत्रण करने का कार्य है वो मेरुरज्जु के द्वारा किया जाता है। इस प्रकार से हमारा ये कंप्लीट होता है टॉपिक मेरुरज्जु के बारे में। नेक्स्ट अगली क्लास में हम स्वायत्त तंत्रिका तंत्र एवं परिधीय तंत्रिका तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। मस्तिष्क और मेरुरज्जु से निकलने वाली तंत्रिकाएं मिलकर परिधीय तंत्रिका तंत्र का निर्माण करती हैं और विभिन्न आंतरिक अंगों के मध्य उपस्थित तंत्रिकाएं होगी वह स्वायत्त तंत्रिका तंत्र का निर्माण करती हैं। ये दोनों टॉपिक हम नेक्स्ट अगली क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।